नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बिहार में शराबबंदी को लेकर बवाल है। बिहार में शराबबंदी के बाद एक नया आर्थिक तंत्र खड़ा हो गया है। शराब तस्करी का एक बड़ा नेटवर्क काम कर रहा है। शराबबंदी कानून को ठेंगे पर रखने वाले शराब माफिया कुछ पुलिसकर्मियों से मिली भगत कर बिहार में समांतर व्यवस्था चला रहे हैं। बिहार के राजस्व को नुकसान पहुंचाने के साथ पैसे के लालच में लोगों को जहर सेवन करने पर मजबूर कर रहे हैं। जी हां, ये हम नहीं कह रहे। इन दिनों राजधानी पटना के किसी चाय दुकान पर बैठ जाइए, बस एक ही चर्चा चल रही है कि बिहार में शराबबंदी के बाद जहरीली शराब से लोग कैसे मर रहे हैं। यानी शराब मिल रही है और बहुत मात्रा में मिल रही है, जब चाहे तब मिल रही है। बिहार के सारण जिले में महज 2 दिन के भीतर 2 दर्जन से ज्यादा लोग काल के गाल में समा गए। इन लोगों ने देसी शराब का सेवन किया था। मौत का जाम, जहरीली शराब से हुई इस मौत का असर बिहार विधानसभा के अंदर भी देखने को मिला। मुख्यमंत्री गुस्से में हैं, विरोधी शराबबंदी कानून पर बहस की मांग कर रहे हैं। मौत के आंकड़ों को लेकर सवाल पूछे जा रहे हैं। सरकार अपने बचाव में है और कह रही है कि सबकी सहमति से शराबबंदी लागू की थी। सवाल सबसे बड़ा है कि इन मौतों के बाद जो जिंदगी उजड़ गई है, जो परिवार उजड़ गए हैं, उसका जिम्मेदार कौन है? देश के अन्य राज्यों में शराब से होने वाली मौतों की बात सामने आती है, लेकिन उसमें दोषी प्रत्यक्ष होता है, क्योंकि शराब छिपकर नहीं पी जाती, खुलेआम खरीद कर पी जाती है। बिहार में शराबबंदी कानून है, इसलिए लोग इसका सेवन छिपकर कर रहे हैं। शराब तस्कर इससे खरीद कर करते हैं। मौत की घटना के बाद शराब तस्कर फायर और प्रशासन कभी कभी बीमार से मौत का बहाना बनाकर पल्ला भी झाड़ लेता है। तो जहरीली शराब से अब तक 39 लोगों की मौत हो चुकी है। लगातार पोस्टमार्टम की कार्रवाई चल रही है। 2022 की शुरुआत से लेकर अब तक छपरा में 50 लोग जाम छलकाने के दौरान अपनी जान गंवा चुके हैं। जनवरी 2022 में मकेर और अमनौर में जहरीली शराब पीने से एक दर्जन लोग मरे थे।
लेकिन अब बर्दाश्त करने की क्षमता आप लोग देंगे ना कि खूब दौड़े, खूब ब्रह्म मुहूर्त में दौड़े, खूब खेले, खूब कूदे, शरीर बनावे, लेकिन इन चीज़ों को त्याग करें चूँकि प्रोहिबिटेड है।
जिस तरह विधान परिषद में मुख्यमंत्री जी के आने के बाद सत्ता पक्ष के लोगों को प्रवोक करके विरोधी पक्ष जिन जिन मुद्दों को लेकर जो शराब में लगातार लोग मर रहे हैं जहरीली शराब पीकर, कल तक हम 9 देख रहे थे, रात तक 25 देखे, आज 39 पार कर गया आधिकारिक तौर पर, और वहां सैकड़ों से।
वहीं अगस्त 2022 में छपरा के पानापुर और मकेर भेल्दी में जहरीली शराब पीने से 8 लोगों की मौत हो गई थी। आम लोगों का कहना है कि ऐसी घटनाओं के बाद सुस्त प्रशासन सक्रिय है। 2-4 गिरफ्तारी के बाद पूरे मामले की लीपापोती हो जाती है। शराब पीने वाले परिवार के लोग शराब माफिया के खिलाफ डर से बोलते नहीं। उसके बाद फिर से वही सिलसिला शुरू हो जाता है। जहरीली शराब को सस्ते केमिकल और नौशादर के अलावा यूरिया मिलाकर बनाया जाता है, जिसके जहरीली होने के चांस ज्यादा हो जाते हैं।
बीजेपी सत्ता में थी तो कितने लोग मरे? जनता के जो मुद्दे हैं, को विपक्ष को उठाना चाहिए था, वो ना उठा करके केवल हंगामा जो है वो उन लोगों ने किया। और असल में ये लोग सब लोग जान रहे हैं कि जो नई महागठबंधन की सरकार नीतीश जी के नेतृत्व में जो बनी है, लगातार अपने कमिटमेंट को लगातार हम लोग पूरा कर रहे हैं मिलकर के।
चाहिए कि शराब नहीं पीना है, शराब बड़ी बुरी चीज है। तब उसके बाद पिछली बार भी याद है ना, जहरीली शराब से मर गया तो कोई कहा कि इनको मिलना चाहिए कम से कम के वाह, जो शराब पिएगा वो तो मरेगा ही, ये तो उदाहरण ही सामने है कि पियोगे तो मरोगे, यही तो बात है। जब शराब बंदी नहीं थी तब भी जहरीली शराब से यहाँ भी मरते थे, लेकिन अन्य, एक मिनट जान लीजिए जरा, अन्य राज्यों में भी बहुत भारी संख्या में लोग जहरीली शराब से मरते थे। तो हम लोगों ने तो शराब लागू कर दिया, लेकिन आपको मालूम है सबसे पहले 16 में ही ना जहरीली शराब की बात हुई थी, और उसका जितना जहरीली शराब हम लोगों ने उस
फिर भी माफिया मानते नहीं और स्थानीय पुलिस से मिलीभगत करके मौत का घोल तैयार कर लेते हैं। मौत पर सियासत भी लगातार जारी है। छपरा में जहरीली शराब से हुई मौतों पर सियासत बखूबी हो रही है। बीजेपी नेता और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने घटना को लेकर सरकार को घेरा। बात बात पर मुख्यमंत्री nitish kumar के आपा खोने को गलत बताया और सदन में अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल करने के लिए nitish kumar से माफी मांगने को बात कही। सुशील मोदी ने यह भी कहा कि बिहार में शराबबंदी लागू होने के बाद 6 साल में 1000 से ज्यादा लोग जहरीली शराब पीने से मरे हैं। 6 लाख लोग जेल भेजे गए और केवल शराब से जुड़े मामलों में हर माह 45,000 से ज्यादा लोग गिरफ्तार किए जा रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि बिहार में रोजाना 10,000 लीटर और महीने में 3 लाख लीटर शराब जब्त की जा रही है। शराबबंदी लागू है, लेकिन उसके बावजूद भी यह सिलसिला कम होने का नाम नहीं ले रहा है। ऊपर से मुख्यमंत्री nitish kumar कहते हैं कि जो पिएगा वो मरेगा, जिसको लेकर और ज्यादा बवाल खड़ा हो जाता है। क्या गरीब की जिंदगी इतनी सस्ती है कि वो यूं ही खत्म हो जाए? आखिर सरकार इस पर क्यों कुछ नहीं बोल रही है? सबसे बड़ा सवाल ये है। बहस लगातार जारी है, लेकिन जो परिवार उजड़ गए, किसी का पिता नहीं रहा, किसी का पति नहीं रहा, किसी का भाई नहीं रहा, आखिर कैसे मुख्यमंत्री अपनी जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ सकते हैं? बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन जवाब तलाशने की कोशिश लगातार जारी है। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए news world india.